और इस बीच एक और बड़ी खबर भारत से, अडानी हिंडनबर्ग विवाद पर इस वक्त सुप्रीम कोर्ट से बड़ी खबर आ रही है। अडानी हिंडनबर्ग विवाद में सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई शुरू हो रही है। सॉलिसिटर जनरल ने सुप्रीम कोर्ट में कहा है कि सेबी ने जांच के लिए छह महीने का और वक्त मांगा है। इससे पहले सुप्रीम कोर्ट ने जो जांच समिति बनाई थी उसने इस मामले में अपनी रिपोर्ट सर्वोच्च अदालत को सौंप दी है। छह सदस्यीय एक्सपर्ट कमेटी ने 8 मई को एक बंद लिफाफे में अपनी रिपोर्ट अदालत को सौंप दी है। इस कमेटी को दो महीने का वक्त मिला था अपनी रिपोर्ट तैयार करने के लिए और 8 मई को इसने अपनी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट को सौंप दी है। और इस समिति से अलग सेबी अपनी अलग जांच कर रहा है इस पूरे प्रकरण में और सेबी ने अब अपनी जांच कंप्लीट करने के लिए सुप्रीम कोर्ट से छह महीने की और अवधि की दरकार की है और उसी पर सुनवाई चल रही है। सॉलिसिटर जनरल ने अपना सेबी की तरफ से छह महीने का वक्त और सुप्रीम कोर्ट से मांगा है। सुप्रीम कोर्ट से गोनिका अरोड़ा हमारे साथ जुड़ रही हैं और निर्णय कपूर हमारे सहयोगी वो भी जुड़ रहे हैं, हमारे गुजरात के ब्यूरो चीफ। एक कमेंट हम गोनिका से लेना चाहते हैं। गोनिका, इस वक्त का अपडेट अगर आप हमें दें, सुप्रीम कोर्ट में क्या कहा जा रहा है?
देखिए, सबसे पहले इसमें मुख्य तौर पर चार मामले लगे हुए हैं, लेकिन सबसे पहला है वो सेबी की पिटीशन है। सेबी की जो एप्लीकेशन है जिसमें सेबी ने छह महीने का और टाइम मांगा है, क्योंकि सुप्रीम कोर्ट का जो आखिरी ऑर्डर था उसमें दो महीने का टाइम दिया गया था, लेकिन वो इन्वेस्टिगेशन पूरी नहीं हो पाई, इसलिए छह महीने का वक्त और मांगने आए हैं और उस पर अब बहस चल रही है जिसका प्रशांत भूषण वो अपोज कर रहे हैं। सॉलिसिटर जनरल का कहना है उन्होंने सारे वो रीजंस अपने एप्लीकेशन में दिए हैं जिसके आधार पर उनको और वक्त चाहिए, क्योंकि मामला कॉम्प्लिकेटेड है, इसमें कई तरह के पहलुओं पर जांच होनी है, इसीलिए वो छह महीने का टाइम मांग रहे हैं। लेकिन प्रशांत भूषण ये कह रहे हैं कि इस पूरे मामले की जांच सरकार 2017 से करवा रही है, ऐसे में 2017 से लेकर 2023 तक उनके पास काफी वक्त हो चुका है। सेबी तब से इस मामले की जांच कर रही है, लेकिन उसके बावजूद अब तक ना तो जांच पूरी हुई और फिर से छह महीने का वक्त वो मांगने आए हैं और छह महीने के वक्त जो मांगा जा रहा है सेबी की तरफ से उसको गलत बताया जा रहा है। बाकी के जो मामले हैं, फिर चाहे वो एम एल शर्मा की तरफ से हो, जया ठाकुर, विशाल तिवारी, ये सारे मामले जो हैं ये अब इसके बाद सुने जाएंगे, क्योंकि एक के बाद एक मैटर सुने जाएंगे। पहले सेबी के जो, जो टाइम मांगा उस पर होगा और उसके बाद जो छह सदस्यों की कमेटी ने रिपोर्ट दी है उस पर हो सकता है कि कोर्ट आज किसी तरीके का रिएक्ट करे, क्योंकि वो रिपोर्ट सीलबंद लिफाफे में दी गई है। उस रिपोर्ट में क्या है, किस तरीके की इन्वेस्टिगेशन वो छह सदस्य कमेटी की तरफ से सामने आई जो सुप्रीम कोर्ट ने गठित की, उसमें क्या है, क्या कोर्ट उसको रिवील करेगा, ये अब से कुछ देर में साफ होगा। लेकिन फिलहाल जो छह महीने का वक्त मांगा था सेबी ने उस पर इस, इस वक्त बहस चल रही है, जिस पर प्रशांत भूषण ने इसका अपोज किया। प्रशांत भूषण की तरफ से कहना है कि सेबी एक पार्टनर है आईओएससीओ का, सारी कंट्रीज जो है even tax have countries are member, जो टैक्स लेती है कंट्री वो इसके सदस्य हैं। ट्रीटी ऑफ आईओसी की कोई भी सदस्य अगर इसका कोई भी देश इसका अगर सदस्य है तो वो इंफॉर्मेशन सीक कर सकता है। इसका कोई सेक्रेटरी यहाँ पर नहीं है सेबी का जो इस मामले में कोर्ट में आगे कुछ ऐसा क्लैरिफिकेशन दे पाए, इसीलिए उनका कहना है कि वो इन्वेस्ट वो इस पूरे मामले में जो इन्फॉर्मेशन है वो पहले भी ले सकती थी सेबी, लेकिन सेबी जानबूझकर वक्त खराब कर रही है।
जी ठीक है।
ये प्रशांत भूषण का एलिगेशन है कोर्ट में।
तो ब्रॉडली गोनिका, आपकी बात जो है वो ये जो सरल सरलता के साथ अगर दर्शकों को बताएं कि प्रमुख तौर पर दो बड़ी बातें कि एक तो सेबी ने अपनी जांच के लिए छह महीने और मांगे हैं और दूसरा, सुप्रीम कोर्ट ने जो छह सदस्यीय कमेटी इस पूरे मामले की प्रकरण की जांच के लिए बनाई थी, उसकी रिपोर्ट सुप्रीम कोर्ट के पास सीलबंद लिफाफे में पहुंच चुकी है।
उनका कहना है कि इस पूरे मामले की जांच के लिए छह महीने और नहीं।
सुप्रीम कोर्ट क्या उस जांच कमेटी ने क्या पाया वो आज देश को बताता है या नहीं, यह हमें देखना होगा। निर्णय, अगर आप ब्रॉडली ये बता पाए हमें कि क्या आरोप लगे हैं अडानी ग्रुप के ऊपर और सुप्रीम कोर्ट उनमें से किन किन मामलों को देख रहा है और अडानी ग्रुप का उस पर क्या अभी तक जवाब रहा है।
देखिए, जो प्रमुख आरोप लगाए थे हिंडनबर्ग की जो रिपोर्ट आई थी, शॉर्ट सेलर जो है न्यूयॉर्क का, उसकी जो रिपोर्ट थी उसमें जो प्रमुख आरोप लगे थे अडानी ग्रुप पर वो ये थे कि अडानी ग्रुप ने, अडानी समूह ने जो ऑफशोर कंपनीज हैं मॉरिशस जैसी कंट्रीज में क्रिएट करके और वहाँ से, मतलब वो ऐसी कंपनीज हैं जिनका कोई ट्रेडिंग रिकॉर्ड नहीं है, जिनके कोई एम्प्लॉयज़ का रिकॉर्ड नहीं है, ऐसी कंपनीज के द्वारा फंड जो है वो ट्रांसफ़र किया इलीगली और अपने जो शेयर्स हैं उसका ओवर वैल्यूएशन करके दिखाया, जो बेसिक अंडरलाइंग फैक्टर्स जो होते हैं उसके आधार पे यदि देखा जाए और एक तरह से सारे नियम और जो गाइडलाइंस हैं उसको ताक पर रख करके एक तरह से इन्फ्लेट किया अपने प्राइसेस को, ओवर वैल्यू करके दिखाया करीब पचासी परसेंट तक। और साथ ही यह भी उसमें बताया गया कि जो डिस्क्लोजर्स किए जाने चाहिए मैंडेटरी, वो भी नहीं किए गए कंपनी के द्वारा। और उसको लेकर के आपने देखा होगा कि जनवरी के एंड में किस प्रकार से मार्केट के अंदर, शेयर मार्केट के अंदर ब्लड बाथ देखा गया। आ, इतनी वॉलेटिलिटी पिछले काफ़ी समय में आपने नहीं देखी होगी जिस प्रकार का राउट हुआ मार्केट के अंदर अदानी के शेयर्स का भी। और उसके बाद अडानी ग्रुप की तरफ से जो स्टेटमेंट्स आए, अडानी ग्रुप की तरफ से जो रिबटल दिए गए, उसमें करीब आपने देखा होगा 413 पन्नों का एक रिबटल जो है वो दिया गया था ग्रुप की तरफ से, और उसमें इन तमाम जो आरोप हैं उनको नकारा गया था और ये बताया गया था कि, और ये बात सही भी है कि इसमें से ज़्यादातर जो सूचना थी वो सारी की सारी पहले से पब्लिक डोमेन में थी और ग्रुप की तरफ से ये कहा गया कि उसी सूचना को गलत तरीके से मेलाफाइड इंटेंशन से तोड़ मड़ोड़ के पेश किया गया।
जी।
और मैं आपको बताऊं एक इंटरेस्टिंग बात, अभी सुप्रीम कोर्ट में हालांकि सुनवाई चल रही है, लेकिन इससे दो दिन पहले मॉरिशस के जो फाइनेंशियल सर्विस के मंत्री हैं उन्होंने अपनी संसद में इस बात को रिएटरेट किया है।
जी।
उन्होंने अपनी संसद में ये बताया कि मॉरिशस में अडानी ग्रुप की कोई भी शेल कंपनी ऑपरेट नहीं कर रही है। तो ये एक बहुत बड़ी खबर है इस पूरे मामले से रिलेटेड, जो कि हिंडनबर्ग के सवाल पर ही पूछी गई थी।
ठीक है,
जो प्रश्न पूछा गया था मॉरिशस की संसद में, उस पर उन्होंने क्लैरिफिकेशन देते हुए ये बताया है।
ठीक है, ठीक है निर्णय, मैं आता हूं आपके पास दोबारा।
सौरभ।
दो और मेहमान भी हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। सुशील केडिया जी, फाउंडर सीईओ केडियानॉमिक्स, स्वागत है केडिया साहब आपका। एसपी तुलसियान साहब हमारे साथ हैं, जाने माने मार्केट एक्सपर्ट एक्सपर्ट हैं। तुलसियान साहब आपका भी बहुत स्वागत है।
तुलसियान साहब, आपसे मैं शुरुआत करना चाहता हूं। पॉलिटिकल आरोप अपनी तरफ हैं क्योंकि एक, एक बहुत बड़ा राजनीतिक मुद्दा बन चुका है अडानी समूह को लेकर जो भी इल्जाम लगाए गए हैं, हम सब देख रहे हैं ये, उसको छोड़ें एक मिनट, एक, एक लम्हे के लिए हम तो जो कुछ भी एक आम इन्वेस्टर की नजर से हम अगर इस प्रकरण को देखें, आपको लगता है कि सुप्रीम कोर्ट इस विषय पर इससे जुड़ा हुआ विवाद वो हमेशा के लिए खत्म कर सकता है? जो एक्सपर्ट कमेटी की ओपिनियन सुप्रीम कोर्ट के पास पहुंच चुकी है, उसके बाद जो भी करेक्शन करेक्टिव मेजर्स लिए जाने हैं वो लिए जा सकते हैं और हमेशा के लिए ये विवाद खत्म किया जा सकता है।
सौरभ जी, जहां तक सुप्रीम कोर्ट का सवाल है, जो जहां तक मेरी समझ है, सुप्रीम कोर्ट के पास में दो मुद्दे हैं। एक तो सेबी द्वारा अडानी के हिसाब किताब में जांच करवाना कि इसमें कोई गलत फहमी, गलत गलत तरीके से काम हुआ है कि नहीं हुआ है, नंबर वन। नंबर टू, जो कमेटी बनाई गई छह मेंबरों की, जिसकी रिपोर्ट उन्होंने सील एनवलप में सुप्रीम कोर्ट को सौंपी है, उनका कोई अडानी से कोई लेना देना नहीं। उनका उनको उनको मैंडेट दिया गया, उनके पास जो स्कोप ऑफ वर्क है वो ये है कि बाजार को कैसे स्ट्रेंथन किया जाए, अगर फ्यूचर में हिंडनबर्ग जैसी कोई रिपोर्ट फिर से कोई भी ग्रुप के अगेंस्ट में आए तो उसमें क्या किया जाए। तो मुझे नहीं लगता नहीं नहीं लगता कि जो कमेटी की रिपोर्ट जो सुप्रीम कोर्ट के पास गई है उससे अडानी का कोई विवाद सुलझेगा। अडानी का विवाद अगर सुलझाना है तो सेबी की रिपोर्ट जब तक नहीं आएगी तब तक इसके ऊपर कुछ भी कयास या कुछ भी रिजल्ट या कुछ भी डिसीजन जो है सुप्रीम कोर्ट नहीं ले सकती।
ठीक है
तो निश्चित रूप से है कि, कि कमेटी की जो रिपोर्ट है वो देखना पड़ेगा कि उन्होंने सील एनवलप में क्या दिया, और मुझे नहीं लगता कि आज सुप्रीम कोर्ट उस उस मैटर को उस, उस सील एनवलप के रिपोर्ट के ऊपर कुछ भी तवज्जो या कुछ भी अपना कमेंट कर सकेगी। लेकिन इतना जरूरी है कि वो वो कमेटी जो है वो बाजार के सुचारू रूप से चलाने के लिए उसमें अपने सुझाव देगी। इस तो इसका उससे कोई अडानी से मामला कोई संबंध नहीं है। नंबर टू, अगर आप हिंडनबर्ग का रिपोर्ट का जो मामला देखें, उनका पूरा उद्देश्य है कि शॉर्ट सेलिंग करके उन्हें अपने पर्सनल पैसा कमाना है। अब उन्होंने एक, एक उदाहरण एक अपने रिपोर्ट पे किया कि 85 परसेंट ओवर इन्फ्लेटेड शेयर के प्राइस हैं। आज इस, इस मामले को साढ़े तीन महीने हो गए, साढ़े तीन महीने में हमने तो नहीं देखा कोई भी शेयर जो है 85 परसेंट करेक्शन हुआ है। अगर आप कोई भी शेयर के इतना अगर आप नेगेटिव रिपोर्ट निकालते हैं तो उसमें स्वाभाविक ही सेलिंग आएगी, उसके बाद में बाउंस बैक भी होता है। तो रिकवरी भी हमने शेयर बाजार में देखी है शेयरों में, और अब जाके शेयर एक तरह से स्थिर हो गए, जहाँ पे करीबन 20 परसेंट से लेके 25 परसेंट या 20 परसेंट से लेके 50 परसेंट तक हमने नुकसान होते हुए देखा अलग अलग कंपनी के शेयरों में। तो कहीं ना कहीं हिंडनबर्ग का अपना एक वेस्टेड इंटरेस्ट है, और उस, उस चीज़ को जब तक सेबी एग्जामिन करके रिपोर्ट नहीं देगी तब तक कोई भी कॉल लेना मुश्किल है इस स्थिति में सुप्रीम कोर्ट के लिए।
जी। अब केडी तुलसियान साहब, दो दो बड़ी खबरें इस वक्त आ रही है, मैं दोनों खबरें दे दूं। पहले इसी अडानी मामले से जुड़ी खबर हम बता दें। सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि हम सेबी को छह महीने की नहीं तीन महीने की मोहलत दे सकते हैं, क्योंकि छह महीने की मोहलत सेबी ने अपनी जांच कंप्लीट करने के लिए मांगी थी, तो वहां कहा गया कि हम तीन महीने की मोहलत दे सकते हैं।
IndiaTV हर वक्त हर जगह डाउनलोड करने के लिए सर्च करें India TV news Google Play Store या ऐप स्टोर पर।